Hello and welcome everyone. आज हम लोग डिस्कस करेंगे MCQ based current affair for December 2020। जैसे कि मैं अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी आप लोगों को कहती हूँ कि current affairs की कोई पर्टिकुलर कैटेगराइजेशन नहीं होती। आप नहीं कह सकते कि ये एग्ज़ाम uh, किस एग्ज़ाम के लिए रेलेवेंट है या नहीं। जो डिफ़िकल्ट लेवल है वो वेरी करता है एग्ज़ाम पे, लेकिन कोई स्ट्रिक्ट लाइन ड्रॉ नहीं होती है। तो ये वीडियो इक्वली सारे एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें mcq based फॉर्मेट है, लेकिन आप जो एक्सप्लेनेशन है उसको ध्यान से सुनें क्योंकि एक्सप्लेनेशन भी आपके लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है। जो स्टूडेंट्स इस चैनल पे न्यू हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। इनमें से कौन सी जो इंडिया के इंडिजिनस स्पोर्ट्स हैं उनको खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 के लिए अप्रूव किया गया है? तो पहला ऑप्शन है कलेरी पट्टू, थांगता और मलखम। तो ये तीनों हैं और इसके साथ एक फोर्थ है जो कि है गतका। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो कलेरी पट्टू है ये भी एक मार्शल आर्ट है जो कि केरला से है, ये केरला का मार्शल आर्ट है। उसके बाद जो थांगता है ये मणिपुर का मार्शल आर्ट है। तो आपको इंडिविजुअली भी क्वेश्चन आ सकता है जिसमें आपको सिंगल ऑप्शन देके पूछा जाएगा कि ये कौन सी स्टेट का मार्शल आर्ट है। नेक्स्ट जो मलखम्ब है, मलखम्ब में जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं एक पोल है, ऐसे इस पोल के अगल बगल ही सारी परफॉर्मेंस होती है और ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का स्पोर्ट है। और जो फोर्थ ऑप्शन है वो गतका है जो कि पंजाब से है। पंजाब के जो निहंग सिख वॉरियर्स हैं ये उनकी मार्शल आर्ट है और इन चारों को अप्रूव किया गया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020-21 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, गवर्नमेंट ने जो ई संपदा वेब पोर्टल जो लॉन्च किया है और उसकी मोबाइल ऐप जिसको कि ministry of housing and urban affairs ने लॉन्च किया है, तो सबसे पहले ई संपदा जो ऐप है किस मिनिस्ट्री के अंडर है? Ministry of housing and urban affairs. उसको किस दिन लॉन्च किया गया? गुड गवर्नेंस डे पे। तो ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है, गुड गवर्नेंस डे कब होता है? तो गुड गवर्नेंस डे जो है वो दिसंबर ट्वेंटी फिफ्थ को होता है और ये बर्थ एनिवर्सरी है हमारे former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji की, जिसको एनुअली गवर्नमेंट सेलिब्रेट करती है एज गुड गवर्नेंस डे। तो जो ई संपदा वेब पोर्टल है उसमें कौन सी फीचर्स हैं? पर्सनलाइज्ड डैशबोर्ड है, उसमें रियल टाइम स्टेटस होगा, जो भी लाइसेंस फी या ड्यू होगा, सर्विस यूज यूजेस जो आर्काइव है उसका रियल टाइम स्टेटस मिलेगा आपको, कैशलेस पेमेंट होगी, तो इसका आंसर डी है। ये सारी ऑप्शंस के साथ साथ उसमें ऑनलाइन फैसिलिटी है जिसमें आप ऑनलाइन अपनी कंप्लेंट भी रजिस्टर करा सकते हैं और आपकी वर्चुअल हियरिंग भी हो सकती है और आप अपने डॉक्यूमेंट्स भी सबमिट कर सकते हैं। इसके अंदर गवर्नमेंट ने अपनी बहुत सारी जो वेब पोर्टल्स थे उनको क्लब करके सारी सर्विसेज को एक जगह दिया है पब्लिक कन्वीनियंस के लिए। इनमें से कौन सा पेयर जो है वो इनकरेक्टली मैच्ड है? तो आपको मेरे करंट अफेयर में मैक्सिमम कुछ चीज़ें इनकरेक्ट मिलेंगी, ताकि मेरी कोशिश रहती है कि आप मैक्सिमम जो चीज़ें हैं उनको ग्रेस्प कर पाएँ, आपको ज़्यादा ऑप्शंस करेक्ट मिलें ताकि आप ज़्यादा फैक्ट याद कर पाएँ। तो पहला है कि इंडिया का, इंडिया की यंगेस्ट मेयर आर्या राजेंद्रन है, तो ये करेक्ट है। अभी हाल में ही तिरुवनंतपुरम में ये इलेक्ट हुई हैं 21 ईयर की आर्या राजेंद्रन, तो इंडिया की यंगेस्ट मेयर हैं। Second, I am not मसीहा जो ऑटोबायोग्राफी है वो सोनू सूद की है, तो ये भी करेक्ट है। Next, globe soccer soccer award जो है, सॉसर फुटबॉल का ही अनदर नेम है, तो उसमें प्लेयर ऑफ द सेंचुरी जो टाइटल है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो को मिला है, तो ये भी करेक्ट है, ये पोर्तुगीज प्लेयर हैं। नेक्स्ट, अलीबाबा और आंट ग्रुप के जो फाउंडर हैं वो विजय शेखर शर्मा है। This is incorrect. Vijay Shekhar Sharma जो है वो पेटीएम के फाउंडर हैं। अलीबाबा और आंट ग्रुप के जो फाउंडर हैं वो हैं जैक मा। जैक मा जो है वो हाल ही में न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रहे हैं क्योंकि अक्टूबर में इन्होंने चाइनीज़ गवर्नमेंट के को क्रिटिसाइज़ किया था, उसके बाद से ये मिसिंग हैं और किसी भी इवेंट में पब्लिकली भी नहीं दिखे हैं। तो आपको पूछा जा सकता है क्योंकि एक रिनाउंड पर्सनैलिटी हैं, पहले चाइना के रिचेस्ट पर्सन थे, अब चाइना के सेकंड रिचेस्ट पर्सन हैं ये। नेक्स्ट, एक फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर जो है, जो पावर लाइंस हैं उनके उनके ऊपर लगाया जाएगा थार रीजन में किस एनिमल को बचाने के लिए। फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर जो है वो great Indian bustard, A option, great Indian bustard को बचाने के लिए लगाया गया है। जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है वो एक, वो critically most critically threatened species है इंडिया की, जिसमें कि सिर्फ 150 बर्ड्स जो हैं वो वाइल्ड में रह गए हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि फायर फ्लाई बर्ड डाइवर्टर क्या होता है। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये पावर लाइन के ऊपर ये जो लगा है इसको फायर फ्लाई डेविएटर कहते हैं। ये शाइन करता है और आ, क्या होता है कि अगर बर्ड दूर से 50 मीटर के डिस्टेंस से ही बर्ड इसको इसको देख सकता है क्योंकि ये रिफ्लेक्ट करता है, तो वो इससे आके कोलाइड नहीं करेगा और अपने आप को डाइवर्ट कर सकता है। तो इसको सुप्रीम कोर्ट ने ये रूलिंग दी है ताकि जितनी भी वहाँ पावर लाइंस है उन सब पे ऐसे डाइवर्टर्स लगाए जाएं ताकि जो बर्ड है वो अपने आप को डाइवर्ट कर लें पावर लाइन से। नेक्स्ट आप देख सकते हैं ये जो पिक्चर है ये ग्रेट इंडियन बस्टर की पिक्चर है और इसकी जो पॉपुलेशन है वो लगातार गिरती जा रही है और अब सिर्फ 150 रह गई है। तो ये मोस्ट क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीशीज है। इसी में आप ऑप्शन में देख सकते हैं, ऑप्शन में वाइल्ड एस है, जो वाइल्ड एस है वो गुजरात के कच्छ रीजन में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, गुजरात की स्पेशलिटी है। जैसे जो एशियाटिक लॉइन है, हमें बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है कि वो कहाँ पाया जाता है, तो गुजरात में पाया जाता है, केवल गुजरात में पाया जाता है। सिमिलरली जो इंडियन वाइल्ड एस है वो भी गुजरात में ही पाया जाता है। ये जो इंडियन गजेल है ये चिंकारा, चिंकारा का दूसरा नेम है और चिंकारा राजस्थान का स्टेट एनिमल है। तो कितने सारे क्वेश्चंस जो हैं वो इन स्पीशीज से रिलेटेड भी आपको एग्जाम से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट, इनमें से कौन से जो मीडिया यूनिट्स हैं उनको नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के अंदर मर्ज कर दिया गया है? तो ऑप्शन है film division, directorate of film festivals, national film archives of India. ये तीनों ऑप्शंस करेक्ट हैं। इसी के साथ साथ चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी जो है उसको भी इंक्लूड किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो फिल्म डिवीजन है इसको 1948 में सेटअप किया गया था, डायरेक्टोरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल को 1973 में, चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी को 1955 में और जो national film archive of India है उसको 1964 में। अब इन चारों मीडिया मीडिया डिविजन्स को, यूनिट्स को मर्ज करके नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन में डाल दिया गया है, जिसको कि 1975 में सेटअप किया गया था। Next question, human development index को लेके कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है? तो पहला है कि इंडिया का रैंक 131 है आउट ऑफ 189 कंट्रीज, तो ये करेक्ट है on report by UNDP which is United Nations Development Programme. तो इस रिपोर्ट को कौन लॉन्च करता है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। और इंडिया का रैंक कितना है? 131। इस साल इसमें एक एक्सपेरिमेंटल इंडेक्स ऐड किया गया है जिसमें कि कंट्रीज की कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन और मटेरियल फुटप्रिंट को भी अकाउंट किया गया है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। पहले सिर्फ हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड जो था ये तीनों ही पैरामीटर्स थे, लेकिन इस साल एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन और मटेरियल फुटप्रिंट को भी काउंट किया गया है। Next, India along with Bangladesh और Pakistan lies in medium human development category, ये बिल्कुल करेक्ट है। India, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Nepal, Cambodia, Kenya and Pakistan, इन सबको मीडियम ह्यूमन डेवलपमेंट कंट्रीज में रखा गया है। नेक्स्ट, जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया जो है वो पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों से पीछे हैं, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। यूएनडीपी अपनी ह्यूमन डेवलपमेंट जो रिपोर्ट है उस, उसके अंदर जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स को भी काउंट करता है, जिसमें इंडिया की जो वैल्यू है वो zero point eight two zero eight two zero है तो इंडिया जो है वो बांग्लादेश से पीछे है लेकिन पाकिस्तान से आगे है। बांग्लादेश का जो जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स है वो है 0.904, तो बांग्लादेश इंडिया से आगे है, लेकिन पाकिस्तान का 0.745 है, तो पाकिस्तान पीछे है। इसी के साथ कितने एग्जाम्स में ये पूछ लिया जाता है कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में किस कंट्री ने टॉप किया है, तो इसमें नॉर्वे ने टॉप किया है। नॉर्वे, आयरलैंड और स्विट्जरलैंड जो है वो टॉप लिस्टिंग कंट्रीज है। दिसंबर में प्राइम मिनिस्टर ने आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत जो है वो किस स्टेट में लॉन्च किया, उसके सारे रेजिडेंट्स को कवर किया, तो आंसर है बी, जम्मू एंड कश्मीर। तो इसके अंदर क्या है कि हेल्थ कवर है रुपीज़ फाइव लाख का पर फैमिली पर ईयर फ्लॉटर बेसिस पे, और ये जो बेनिफिट है ये पूरी कंट्री में पोर्टेबल है। जे एंड के के सिटीजन्स जहाँ भी होंगे सब जगह कवर्ड होंगे, कोई कैप नहीं है फैमिली साइज या एज के ऊपर। इसमें फ्री और कैशलेस ट्रीटमेंट होगी किसी भी पब्लिक या प्राइवेट हॉस्पिटल में across the country. World class hockey stadium कहाँ पे सेटअप किया जा रहा है, जिसमें कि मेंस वर्ल्ड हॉकी जो है 2023 की वो होस्ट की जाएगी, तो आंसर है बी, ओडिशा में, ओडिशा के राउरकेला में सेटअप किया जा रहा है। तो इसमें आप सेकंड क्वेश्चन आपको ये भी पूछा जा सकता है कि मेंस वर्ल्ड कप जो हॉकी है वो 2023 में कौन सी कंट्री होस्ट करेगी या कहाँ होगा, तो वो इंडिया में होगा इन उड़ीसा, और राउरकेला में वर्ल्ड क्लास हॉकी स्टेडियम उसके लिए सेटअप किया जा रहा है। और जो राउरकेला है वो उड़ीसा के सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, जिससे कि दो प्लेयर जो हॉकी के हैं बहुत फेमस प्लेयर हैं वहाँ पे, एक दिलीप तिर्के और दूसरा सुनीता लकरा। नेक्स्ट, डीआरडीओ ने अभी army version of medium range surface to air जो मिसाइल है कंडक्ट किया था, इसको इंडिया ने किसके किस और कंट्री के साथ डेवलप किया है मिलके, तो आंसर है ए, इंडिया और इसराइल ने जॉइंटली डेवलप किया है इस आर्मी वर्जन को। Next question, ministry of youth affairs and sports जो है उन्होंने Khelo India state centre of excellence जो है वो अक्रॉस इंडिया कितनी स्टेट्स में इनॉग्रेट किए हैं, तो आंसर है बी, उन्होंने आठ स्टेट में Khelo India state centre of excellence जो है वो लॉन्च किए हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश में, नागालैंड में, Manipur, Mizoram, Odisha, one option should be here, Telangana, Kerala and Karnataka. Karnataka, Kerala, Telangana, Odisha, Mizoram, Manipur, Nagaland and Arunachal, eight states. Eight states में है। और इसका जो विजन है इसको सेटअप करने का वो ये है कि जो 2028 में लॉस एंजल्स में जो ओलंपिक होगा उसमें इंडिया टॉप टेन में आए, इंडिया टेन मेडल्स नहीं लाए, इंडिया टॉप टेन कंट्रीज में आए, यही इसका विजन है, इसीलिए इन सेंटर्स को खोला गया है। तो इसी के साथ पता चल गया कि ओलंपिक्स 2028 जो है वो कहाँ होगा, तो वो लॉस एंजल्स में होगा in US. Government of India ने डॉलर 500 मिलियन का जो प्रोजेक्ट है वो साइन किया है ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर्स के लिए, किसके साथ? तो आंसर है बी, वर्ल्ड बैंक के साथ, जिसके अंदर की ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर्स बनेंगे in Rajasthan, Himachal, UP and Andhra. Rajasthan, Himachal, UP and Andhra, इन चार स्टेट्स में बनेगा। और इसमें जो इंडस्ट्रियल बायो प्रोडक्ट्स होते हैं और जो बाकी बायो इंजीनियरिंग सोल्यूशंस हैं उनको यूज़ किया जाएगा ताकि इस प्रोजेक्ट में जो ग्रीन हाउस गैस इमिशंस हैं वो बहुत कम कर दिए जाएं। तभी इसका नाम है green national highway corridors. Next, world class music festival Tansen Samaroh जो है वो हर साल कौन सी स्टेट में होता है? तो आंसर है सी, मध्य प्रदेश में। और ये हर साल दिसंबर में होता है बेहात विलेज में, जो कि ग्वालियर में है। ये बर्थ प्लेस है तानसेन जी की, जो कि नवरत्न थे अकबर के कोर्ट में। और इसको जो ऑर्गेनाइज करता है वो उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत एंड कला अकेडमी, उसके साथ डिपार्टमेंट ऑफ कल्चर जो एमपी का है, ये दोनों मिलके इस फेस्टिवल को हर साल कंडक्ट करते हैं। रिसेंटली जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनको लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड मिला, तो किस कंट्री ने अवार्ड दिया है? तो answer is D, American president ने ये अवार्ड दिया है इंडियन प्राइम मिनिस्टर को। और ये highest degree of chief commander का uh, का अवार्ड है, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ यूएस जो हैं वो टिपिकली जो हेड ऑफ स्टेट या हेड ऑफ गवर्नमेंट होते हैं दूसरी कंट्रीज के, उनको ये अवार्ड देते हैं। और इससे पहले ये जो अवार्ड है ये ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर स्कॉट मॉरिसन को भी मिल चुका है और जापानीज प्राइम मिनिस्टर जो शिंजो एबे थे उनको भी मिल चुका है। Next question, status of leopard in India 2018 report जो अभी लॉन्च हुई है उसको लेके कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो पहला है कि लेपर्ड जो है ये वनरेबल है बाय आईयूसीएन की जो लिस्ट है उसमें ये वनरेबल है, तो दिस इज करेक्ट. इसकी कैटेगरी जो है, लिस्टिंग जो है वनरेबल कैटेगरी में है। कितने एग्जाम्स में ये भी पूछा जाता है कि जो रेड डाटा बुक है वो कौन सी एजेंसी लॉन्च करती है, तो आंसर इज आईयूसीएन।
नेक्स्ट, मध्य प्रदेश जो है उसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है लेपर्ड की, उसके बाद कर्नाटका में और फिर महाराष्ट्र में है, ये भी करेक्ट है। एमपी में जो लेपर्ड का जो नंबर है वो है 3421, उसके बाद कर्नाटका में है 1783 और उसके बाद महाराष्ट्र में है 1690। तो अगर आप एमपी pcs देंगे तो आप इस फिगर को एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने एग्जाम में। नेक्स्ट है कि लेपर्ड को जो मेजर थ्रेट है वो पोचिंग है, हैबिटेट लॉस है, डिप्लीशन ऑफ नेचुरल प्रे और कन्फ्लिक्ट है, ये बिल्कुल करेक्ट है। और अगर आप रेगुलरली न्यूज़ फॉलो कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि वाइल्ड लाइफ का जो कन्फ्लिक्ट है ह्यूमन के साथ उसमें लेपर्ड बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, क्योंकि लेपर्ड एक ऐसा एनिमल है जो अर्बन एरियाज में भी चला जाता है, लोगों के घर में भी कित, कितनी बार होता है कि अटैक करता है लोगों पे या लोगों के हैबिटेट्स में भी घूमता पाया गया है, तो ये भी करेक्ट है। नेक्स्ट है जो इंडियन सब स्पीशीज है लेपर्ड की वो एरिड डेजर्ट्स और जो टिम्बर लाइन हिमालय की है उसके ऊपर भी पाया जाता है, तो दिस इज इनकरेक्ट। नॉर्मली जो लेपर्ड्स होते हैं वो सारी हाइट्स पे पाए जाते हैं, लेकिन इंडिया का जो लेपर्ड की जो स्पीशीज़ है पैंथेरा पार्डस फुस्का, ये जो है ये सारी कंट्री में पाई जाती है, लेकिन एरिड डेजर्ट और अबव टिम्बर लाइन हिमालयाज में नहीं पाई जाती है, तो डी जो है वो इनकरेक्ट है। और जो लेपर्ड है वो हमारे schedule one of wild life protection act 1972 में है। और ये जो लेपर्ड सेंसस है, ये जो टाइगर सेंस टाइगर सेंसस हुआ था उसी के साथ साथ इसको कंडक्ट किया गया है। नेक्स्ट, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट जो है साइन किया है for high resolution aquifer mapping and management in Rajasthan, Gujarat, Haryana. तो तीनों स्टेट्स में, इन तीनों स्टेट्स में ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है C A C S I R Hyderabad के साथ मिलके, जिसमें कि हेलीबॉर्न जियोफिजिकल सर्वे किया जाएगा ताकि जो जितने भी लार्ज एरिड या सेमी एरिड एरियाज हैं उनकी मैपिंग हो पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रेदर देन दिस क्वेश्चन कि जो सैंड्रा लिंडसे हैं ये इंटेंसिव केयर नर्स हैं जिनको कि पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन मिली कौन सी कंट्री में, तो आंसर है यूएस में। इसी के साथ ही जो मार्गरेट कैनन है 90 ईयर की ग्रैंड मदर हैं ब्रिटेन से, उनको वो वहाँ की फर्स्ट पर्सन है जिनको ये जिनको ये वैक्सीन मिली है। तो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि इन कंट्रीज़ में कौन सी वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया है। तो फिज़र जो कि अमेरिकन कंपनी है और बायोएनटेक जो जर्मनी की कंपनी है, इनका जो वैक्सीन है वो अप्रूव हुआ है। कौन कौन सी कंट्री में? यूके में, बहरीन में, कनाडा में, मैक्सिको में, यूएस में और सिंगापुर में। इन सारी कंट्रीज़ ने इस वैक्सीन को जो कि आरएनए बेस्ड वैक्सीन है इसको अप्रूव किया है फाइजर और बायोएनटेक कंपनी की।
इसी के साथ ही जो रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि इंडिया में कौन सी वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया है। तो इंडिया में दो वैक्सीन को अप्रूव किया गया है, एक है कोविशील्ड और एक है कोवैक्सीन। जो कोविशील्ड है उसको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका ने मिलके मैन्युफैक्चर की, मिलके डेवलप किया है और इसको मैन्युफैक्चर किया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पुणे ने। और दूसरी है कोवैक्सीन जिसको कि डेवलप किया है हैदराबाद बेस्ड भारत बायोटेक ने। तो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये पूरा साल क्वेश्चन रेलेवेंट रहेगा कि कौन सी इंडिया ने कौन सी वैक्सीन को अप्रूव किया है और जो प्रीवियसली हमने डिस्कस किया है कि बाकी कंट्रीज ने कौन किसकी वैक्सीन को अलाउ किया है। तो बाकी कंट्रीज ने फिजर और बायोएनटेक को किया है और इंडिया ने कोविशील्ड और कोवैक्सीन को किया है। माहेसमाल विलेज जो है उसको पहली बार टैप वाटर मिला है इंडिपेंडेंस के बाद, मतलब जब से देश आज़ाद हुआ उस वहाँ पहली बार टैप वाटर पहुँचा है। तो ये कौन सी स्टेट का विलेज है? तो आंसर है डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के नासिक डिस्ट्रिक्ट में ये गांव है जिसमें कि आज़ादी के बाद पहली बार टैप वाटर मिला है। नेक्स्ट, प्रांतीय रक्षक दल कंपनीज जो हैं अर्बन एरियाज में विमेन एम्पावरमेंट के लिए किस स्टेट ने अपॉइंट की हैं? तो आंसर है बी यूपी ने की है। अभी तक जो ये प्रांतीय रक्षक दल थे ये केवल रूरल एरियाज में वॉलंटियर्स इसके लिए जाते थे, लेकिन अब अर्बन एरियाज में पहली बार ऐसा हुआ है कि इनको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है और ये एक ऑल्टरनेट सिक्योरिटी फोर्सेस के रूप में काम करते हैं और इनको इस्टेब्लिश किया गया था 1948 के एक एक्ट के द्वारा। बैंकिंग सर्विसेज और मिलिट्री सैलरी पैकेज के लिए इंडियन आर्मी ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग रिसेंटली कौन सी बैंक के साथ साइन किया है? तो आंसर है सी बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ साइन किया है। ये क्वेश्चन भी, नेक्स्ट क्वेश्चन भी स्टेटस ऑफ लेपर्ड पे है। स्टेटस ऑफ लेपर्ड रिपोर्ट जो है उसमें जो 2014 का एस्टिमेट था उससे कितने परसेंट इंक्रीमेंट हुआ है लेपर्ड की पॉपुलेशन में? तो आंसर है डी 60%, जो कि रियली अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चेंज भी है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी फ्रेम होता है। कितने परसेंट चेंज है दोनों रिपोर्ट्स के बीच में? 60% की। और अभी कितना टाइगर की, अभी लेपर्ड की जो एस्टिमेशन है उसमें 12,852 लेपर्ड बताए गए हैं इंडिया में, और ये जो काउंट है ये मिनिमम है। जैसे टाइगर में जो होता है उतना ही माना जाता है, थोड़ी बहुत चेंज होंगी, लेकिन ये मिनिमम है क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि ये अर्बन एरियाज़ में भी होते हैं। तो अभी कुछ एरियाज़ को ही उन्होंने केवल चेक किया है जिसमें जो नंबर है वो 12,852 है। दीनदयाल क्लिनिक किस स्टेट में खोले गए हैं जो गरीब लोग हैं, पुअर पीपल हैं, जो लोग अर्बन हेल्थ सेंटर्स में नहीं जा सकते हैं उनके लिए? तो आंसर है ए गुजरात। गुजरात गवर्नमेंट ने ये स्कीम लॉन्च की है दीनदयाल क्लिनिक्स की सारे टाउन्स और सिटीज़ में जिनमें एक लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन है, ताकि जो पुअर लोग हैं उनको उनके डोर स्टेप पे मेडिकल सर्विसेज मिल पाएँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, दिसंबर में मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस जो है उन्होंने eighth oil and gas production plant of India जो है वो कहाँ पे इनॉग्रेट किया है? Eighth oil and gas production plant of India. तो आंसर है बी, वेस्ट बंगाल के अशोकनगर में। अशोकनगर जो है वो नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट में है ऑफ वेस्ट बंगाल। इसका जो बेसिन है वो मैक्सिमम बे ऑफ बंगाल के अंडर पड़ता है और असम के अराकान बेसिन, कच्छ बेसिन और केजी बेसिन से बड़ा है ये, और राजस्थान के बेसिन के इक्वल है, इतना बड़ा बेसिन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है विरासत कंपेन, ताकि जो प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी और लैंड रिलेटेड जो डिस्प्यूट है रूरल एरियाज में उनको ख़त्म करने के लिए कौन सी स्टेट ने विरासत कंपेन लॉन्च किया है? तो आंसर है बी, इसको यूपी ने लॉन्च किया है। और इसका एक मेन एम ये भी है कि स्टेट में जो लैंड माफिया चल रहा है, जो जनरली डिस्प्यूटेड लैंड होते ही होती है उसको हथियाने की कोशिश करता है, उसको रोकने के लिए विरासत कंपेन जो है इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस पुजिलिस्ट ने कोलोन में बॉक्सिंग वर्ल्ड कप चैंपियनशिप 2020 जो है उसमें गोल्ड मेडल हासिल किया है? जिनको नहीं पता उनको बता दूं, जो पुजिलिस्ट है ये अनदर टर्म है फॉर बॉक्सर्स, जो बॉक्सिंग करते हैं उनको पुजिलिस्ट कहते हैं, और जिन्होंने गोल्ड लिया है क्लोन में, और जो क्लोन है वो जर्मनी में है। आप करंट अफेयर के साथ ऐसे ही अपनी नॉलेज इन्हेंस कर सकते हैं कि आप फैक्ट के साथ फैक्ट को कनेक्ट करें। तो आंसर है अमित पंघाल, मनीषा मौन, सिमरनजीत कौर। तो आंसर है डी। इसमें इंडिया ने तीन गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल लिए हैं। तो इन तीनों ने गोल्ड लिया है। इसके अलावा साक्षी चौधरी और सतीश कुमार जो हैं उनको सिल्वर मिला है। सोनिया लैथर, पूजा रानी, गौरव सोलंकी और मोहम्मद हुसामुद्दीन जो हैं इनको ब्रॉन्ज मेडल्स मिले हैं। हाल ही में किस फुटबॉलर ने जो अपने गोल्स का जो रिकॉर्ड है वो ब्राज़ील के पहले के बिल्कुल इक्वल कर लिया है? तो आंसर है ए, लियोन मेसी, जो कि अर्जेंटीना के फुटबॉलर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्किल इंडिया ने अभी पहला centre of excellence for skill development in power sector जो है वो कहाँ पे खोला है? फर्स्ट है, फर्स्ट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है इन पावर सेक्टर, तो ये इस इसको गुरुग्राम में खोला गया है। गुरुग्राम इज इन हरियाणा। और इसका पर्पस क्या है कि कैंडिडेट्स को ट्रेन करना ताकि उनको जॉब मिले in the field of electricity, automation and solar energy sector. Next, India और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने प्रोजेक्ट रेडीनेस फाइनेंसिंग जो फैसिलिटी है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, इनमें से कौन सी स्टेट के साथ के लिए साइन की है? तो आंसर है सी, त्रिपुरा। और ये पहली बार हुआ, ऐसा हुआ है कि एडीबी की जी ये पहली जो है प्रोजेक्ट रेडीनेस फाइनेंसिंग है नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए इंडिया में, और वो भी त्रिपुरा के लिए, जहाँ की अर्बन अमेनिटीज़ और टूरिज्म के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप किया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चाइना का जो चैंगी फाइव मिशन है वो अभी रिसेंटली फ्रेश रॉक सैंपल्स लेके आया है, इनमें से कौन सी जगह से? तो आंसर है बी मून से। ये एक लूनर मिशन था जिसके अंडर की टू किलोग्राम्स के करीब जो वो रॉक सैंपल्स लेके आया है ये वाला मिशन, और ये लैंड किया था इन सीजीवांग बैनर जो कि चाइना का इनर मंगोलिया ऑटोनॉमस रीजन है। और जो चैंगी चैंगी जो वर्ड है ये चाइनीज गॉडेस के गॉडेसेस के नाम पे है और इसको लॉन्च किया गया था नवंबर ट्वेंटी फोर्थ को। और इसी से रिलेटेड अगर आपको ये पूछा जाए कि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कोई मून से रॉक सैंपल्स लेके आया है तो नहीं, सबसे पहले जो है वो यूएस लेके आया था 1969 से लेके 72 के बीच में सिक्स फ्लाइट्स में। पहली जो थी वो उसमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने लैंड किया था, first person to land on moon. तो इस इसमें सबसे पहले यूएस लेके आया था। उसके बाद 1976 में रशिया लेके आया था, उस समय यूएसएसआर था। और 1976 के बाद फर्स्ट टाइम 2020 में चाइना लेके आया है। नेक्स्ट जो वर्ल्ड माइनॉरिटीज राइट्स डे है वो किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड माइनॉरिटीज राइट्स डे जो है वो दिसंबर एटीन्थ को मनाया जाता है और इसको नाइनटीन नाइन्टी टू में अडॉप्ट किया गया था बाय यूनाइटेड नेशंस। और इंडिया में इस दिन को 2013 से मनाया जा रहा है by National Commission for Minorities जो कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के अंदर आता है। और इंडिया में पांच रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं, तो कौन कौन सी हैं? मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, जोरास्ट्रियंस। और 2014 से जैन्स जो हैं उनको भी इंक्लूड किया गया है in minorities. Next question, recently India और बांग्लादेश के बीच में सेवन मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो साइन हुए इन अ वर्चुअल समिट। इनमें से कौन सा जो एरिया है एग्रीमेंट में नहीं है? पहला है हाइड्रोकार्बन सेक्टर, करेक्ट है। दूसरा है protocol on trans border elephant conservation, ये भी करेक्ट है। थर्ड है MOU in the field of industry, this is incorrect, agriculture के फील्ड में हुआ है, इंडस्ट्री में नहीं हुआ। थर्ड है on the supply of equipment and improvement of garbage and solid waste disposal, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। इसी के साथ साथ ही जो इंडिया जो नेशनल म्यूजियम दिल्ली है और वहाँ का जो बंगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान मेमोरियल म्यूजियम है, दोनों के बीच में पैक्ट साइन हुआ है। और framework framework agreement on high impact community development projects भी साइन हुआ है।
इसी के अंदर ही डिस्कस हुआ है कि India India Bangladesh friendship pipeline जो कि हाई स्पीड डीजल जो है वो प्रोवाइड करेगी बांग्लादेश को from Siliguri to Parbatipur in Bangladesh. Siliguri India से Parbatipur in Bangladesh high speed diesel. Government of India और वर्ल्ड बैंक ने डॉलर फोर हंड्रेड मिलियन का प्रोजेक्ट साइन किया है इंडिया के पुअर और वनरेबल जो लोग हैं उनको किसके इम्पैक्ट से बचाने के लिए, तो आंसर है कोविड के। ये एक्चुअली सेकेंड ऑपरेशन था, जो फर्स्ट था वो मई 2020 में अप्रूव हुआ था 750 मिलियन डॉलर का, और ये मतलब सोशल प्रोटेक्शन सिस्टम के लिए इंडिया के लिए, ताकि जो वनरेबल ग्रुप्स हैं अर्बन और पेरी अर्बन एरियाज में उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। नेक्स्ट है किसान कल्याण मिशन, जिसके अंदर की फार्मर की इनकम को डबल करने की कोशिश की जाएगी, किस स्टेट ने लॉन्च किया है? तो आंसर इज ए, यूपी ने, जिसमें कि स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट्स है, एग्रीकल्चर, मार्केटिंग, मंडी परिषद, horticulture, animal husbandry, fishery, sugar cane food, ये सारे मिलके काम करेंगे for the enhancement of agriculture sector. दुनिया का टॉलेस्ट रेल ब्रिज जो जम्मू एंड कश्मीर में बन रहा है और 2020 तक कंप्लीट हो जाएगा, कौन सी रिवर पे है? तो answer is B, Chenab river पे, और ये जे एंड के के रियासी डिस्ट्रिक्ट में है। आप देख सकते हैं कि इसकी जो टोटल लेंथ है ब्रिज की वो 1.3 किलोमीटर है और 359 मीटर की हाइट है, और ये कुतुब मीनार से और एफिल टावर से जो है वो ज़्यादा टॉलेस्ट है। Next question, golden peacock environment management award 2020 जो है वो किसको मिला है? Golden peacock environment management award जो है वो सेल को मिला है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को, और लगातार दो साल से ये सेल को ही अवार्ड जा रहा है for sustainable and environmentally responsible steel making. India ने वन बिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट साइन किया है आत्मनिर्भर भारत के लिए, वन बिलियन डॉलर का लोन विद वर्ल्ड बैंक। ये जो प्रोग्राम है ये गवर्नमेंट को हेल्प करेगा इकोनॉमिक इम्पैक्ट को मिटिगेट करने के लिए जो कि कोविड नाइन्टीन का है, और रूरल एरिया में रिकवरी के लिए थ्रू मनरेगा। यूपी की कौन सी डिस्ट्रिक्ट जो है वो न्यूज़ में थी for export of black rice to Doha? Doha जो है वो कैपिटल है कतर की। तो ब्लैक राइस कहाँ से हुआ? चंदौली से। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में ज़रूर पूछ लिए जाते हैं। चंदौली जो है उसको bowl of rice bowl of Purvanchal भी कहा जाता है, चावल का कटोरा पूर्वांचल रीजन का। और इसके बाद अब ये जो जगह है अब ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को भी ब्लैक राइस सप्लाई करेगी। तो ब्लैक राइस के ऊपर एक और इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट है वो ये है कि ब्लैक राइस को चखाओ भी कहते हैं इन मणिपुर।
और इसको अप्रैल में, अप्रैल 2020 में इसको जीआई टैग भी मिला था। और ये जो चावल हैं ये आयरन, विटामिन ई और एंटी एंटीऑक्सीडेंट से जो है वो बहुत ज़्यादा भरपूर हैं और डायबिटीज़ और कैंसर से फाइट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो आपको ब्लैक राइस पे एक ये क्वेश्चन आ सकता है और सेकंड ये कि इन, अभी हाल ही में किस रीजन से एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि ब्लैक राइस जो है वो नॉर्मल राइस जैसा ही है, बस उसका जो कलर है वो कम्प्लीटली ब्लैक ब्लैक है। नेक्स्ट, पहला ट्राइलेटरल वर्किंग ग्रुप मीटिंग जो है चाबहार पोर्ट की जॉइंट यूज पे किन किन कंट्रीज के बीच में हुआ? इंडिया, ईरान और थर्ड कंट्री कौन सी है? तो आंसर है ए उज्बेकिस्तान। ये पहला ट्राइलेटरल वर्किंग ग्रुप था on the joint use of Chabahar port. तो आप देख सकते हैं जिसको चाबहार पोर्ट की लोकेशन नहीं पता है तो Chabahar port is here in Iran, जिसमें कि पाकिस्तान को अवॉइड करते हुए इंडिया जो है वो इजीली अफगानिस्तान को सामान भेज सकता है। और आप मैप में देख सकते हैं ये जो ये जो कंट्री है दिस इज उज्बेकिस्तान, ये उज्बेकिस्तान है। तो अभी किस किस कंट्री के बीच में ट्राइलेटरल वर्क हुआ है? India, Iran and Uzbekistan. और इसी मीटिंग में ये भी डिसाइड हुआ है कि जो इंटरनेशनल मैरीटाइम समिट है उसको इंडिया होस्ट करेगा जनवरी 2021 में। कौन सी स्टेट में शक्ति बिल जो है वो लाया गया है विमेन के अगेंस्ट जो क्राइम होते हैं उनको रोकने के लिए? तो आंसर है सी, महाराष्ट्र में। आरटीजीएस मनी ट्रांसफर फैसिलिटी जो है उससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो पहला ये है आरटीजीएस जो है वो है real time gross settlement money transfer जो है ये राउंड द क्लॉक है, मतलब आप ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन है, किसी भी समय आरटीजीएस कर सकते हैं, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। अभी हाल ही में इंडिया में इसको थ्रू इसको round the clock throughout the year जो है वो अलाउ किया गया है और ये बहुत कम कंट्रीज में ये फैसिलिटी ऐसे अवेलेबल है। पहले जो आरटीजीएस आरटीजीएस जो ट्रांजैक्शन थी वो केवल सुबह सात बजे से लेकर शाम को छः बजे तक वर्किंग डेज में कर सकते थे, लेकिन अब हमेशा अलाउड है। नेक्स्ट है इसमें जो मिनिमम अमाउंट है आरटीजीएस की वो है टू लाख रुपीज़, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है कि मैक्सिमम लिमिट जो है वो वन करोड़ है, तो दिस इज इनकरेक्ट. इसकी मिनिमम लिमिट जो है वो टू लाख रुपीज़ है, लेकिन मैक्सिमम लिमिट कोई सेट नहीं की गई है। नेक्स्ट है आरटीजीएस, एनईएफटी और आईएमपीएस आईएमपीएस जो है ये रियल टाइम बेसिस पे वर्क करते हैं। ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है, बाय चांस इसमें एनईएफटी ऐड हो गया। जो आरटीजीएस और जो आईएमपीएस है जो कि इमीडिएट मोबाइल पेमेंट सर्विस है, ये भी रियल टाइम बेसिस पे वर्क करती है। आई I am P P S जो है ये national payment corporation of India इसको मैनेज करती है और जो आर टी जी एस है वो हम पहले ही देख चुके हैं। जो एन ई एफ टी है, अब इसमें डिस्कस हो गया तो मैं आपको बताऊं, जो एन ई एफ टी है ये है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफ़र और ये रियल टाइम बेसिस पे नहीं होती है। इसमें 23 हाफ आवरली बैचेस जो हैं वो बनते हैं जिसके जब ये ट्रांसफ़र होता है इसमें पैसा। तो आर टी जी एस और आई एम पी एस जो हैं ये दोनों ही रियल टाइम बेसिस पे काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हिमगिरी है, ये पहला शिप है गार्डन रीच शिप बिल्डर्स और इंजीनियर लिमिटेड का, जो भी हाल ही में कोलकाता में लॉन्च किया गया है हिमगिरी जो शिप है। कौन से प्रोजेक्ट के अंदर ये शिप जो है बिल्ड हुआ है? तो आंसर है ए, प्रोजेक्ट पी सेवनटीन ए के अंदर हुआ है। इसके अंदर टोटल सेवन शिप्स बननी थी, जिसमें कि जो तीन शिप्स हैं वो गार्डन रीच ने बनानी थी और जो चार हैं वो माजागांव डॉक शिप बिल्डर्स जो हैं वो बनाएंगे। और ये पहली गैस टरबाइन प्रोपल्शन जो शिप है वो बनाई गई है by Garden Reach ship builders. Bangladesh जो है वो मार्टायर्ड इंटेलेक्चुअल डेज जो है वो किस दिन मनाता है? तो आंसर है सी, दिसंबर 14 को। इस साल जो है वो जो बांग्लादेश वॉर हुई थी, बांग्लादेश की फॉर्मेशन हुई थी, उसको लेके 50 इयर्स हैं वो सेलिब्रेट हो रहे हैं। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा रेलेवेंट रहेगा, आपको बार बार पूछा जाएगा। मार्टाइल इंटेलेक्चुअल डे जो है वो दिसंबर 14 को मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन जो पाकिस्तानी फोर्सेस थी उन्होंने बांग्लादेश के बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स, जिसमें टीचर, डॉक्टर, जर्नलिस्ट या बाकी लोग थे 1971 में, उन सबको बहुत ब्रूटली उन्होंने या तो टॉर्चर किया या मारा था। और इसका तब तक किसी को पता नहीं था। जब सिक्सटीन सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर आई तब गवर्नमेंट को पता चला कि ऐसा कुछ हुआ है। नेक्स्ट, स्वाधीनता सड़क जो है ये 26 मार्च 2021 को खोली जाएगी between India and answer is Bangladesh. स्वाधीनता सड़क जो है ये इंडिया को लिंक करेगी मुजीब नगर से, जो कि टाउन है बांग्लादेश के मेहरपुर डिस्ट्रिक्ट में, जहां की 1971 में प्रोविजनल गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी। 1971 में प्रोविजनल गवर्नमेंट फॉर्म की थी उन्होंने और इसको 26 मार्च 2021 को खोला जाएगा to mark the 50 years of Bangladesh independence. Recently prime minister ने धोर्डो कच्छ में कुछ प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया, उनमें ये उनमें से कौन से प्रोजेक्ट हैं? तो एक है डिसैलिनेशन प्लांट है, दूसरा है हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पार्क और थर्ड है fully automated milk processing and packing plant. तो इसका आंसर डी है, तीनों करेक्ट हैं।
ये जो डीसैलिनेशन प्लांट है ये मांडवी में लगाया जा रहा है ताकि जो सी वाटर है उसको पीने के पानी में चेंज किया जाए। इसके अलावा और भी दहेज, द्वारका, घोघा, भावनगर, ये जो प्लांट्स हैं ये ऑलरेडी इसी फैक्टर पे वर्क कर रहे हैं, तो एक नया प्लांट लगाया गया है। सेकंड है हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट, ये वीगाकोट विलेज में आएगा और ये इंडिया का लार्जेस्ट रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट है। तो आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया का लार्जेस्ट रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट कहाँ है, तो कच्छ में है और इसकी जो कैपेसिटी है वो थर्टी गीगावाट है। तो थर्टी गीगावाट की इसकी कैपेसिटी है, इसलिए ये इंडिया का जो है लार्जेस्ट रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट है। थर्ड है कि वहाँ पे सरहद डेयरी में कच्छ की एक फुली ऑटोमेटेड मिल्क प्रोसेसिंग और पैकिंग प्लांट भी लगाया जा रहा है। नेक्स्ट, अभी recently eighty first Nupi land day जो है ऑब्जर्व किया गया, ये कौन सी स्टेट में ये दिन मनाया जाता है? तो आंसर है डी, मणिपुर में। आपको ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। इसमें जो ये नुपी लैंड वर्ड है इसका मीनिंग है विमेंस वॉर, जो औरतों के द्वारा लड़ी गई लड़ाई हो, that is known as Nupi land. तो 2020 में मनाया गया। मणिपुर की हिस्ट्री में दो बार ऐसा ऐसी वॉर हुई है, 1904 में और 1939 में। और ये जो दिन है ये 1939 वाली वॉर की याद में मनाया जाता है। 1904 में वहाँ पे एक सिस्टम चलता था, लालुप सिस्टम, जिसमें कि जितने भी आदमी थे उस एरिया, जितने भी मैन थे उन सबको 10 डेज, हर महीने के 10 दिन फ्री में लेबर करनी पड़ती थी ब्रिटिशर्स के लिए। तो जिसके लिए वहाँ जो विमेंस थी उन्होंने, उनकी वॉर हुई, उन्होंने वहाँ पे प्रोटेस्ट किया। 1939 में वहाँ पे फैमिन आया हुआ था जो चावल की, लेकिन फिर भी जो वहाँ की जो गवर्नमेंट थी वो राइस को एक्सपोर्ट कर रही थी। तो राइस के एक्सपोर्ट को रोकने के लिए विमेंस की जो थी वो वहाँ पे वॉर हुई थी, जिसके अंदर ये दिन जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है। तो अब इतनी हिस्ट्री जानने के बाद मुझे नहीं लगता कि आप एग्जाम में कभी भी ये क्वेश्चन गलत करके आओगे अगर आपको पूछा जाएगा तो। This is related with Manipur. India ने अपने डिप्लोमेटिक प्रोग्राम के अंदर सिनेमा स्कोप नाम की जो मूवी सीरीज है स्टार्ट की है किस ऑर्गेनाइजेशन के लिए? तो आंसर है एससीओ, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के लिए, जिसमें कि मोर देन डजन जो इंडियन फिल्म है उनको रशियन लैंग्वेज में कन्वर्ट करके मंथली बेसिस पे दिखाया जाएगा। और इंडिया की चेयरमैनशिप जो कि 2023 तक है तब तक ये चीज़ कंटिन्यू रहेगी। और ऐसे भी जो 2021 है उसको एससीओ ईयर ऑफ कल्चर बताया जा रहा है के रूप में मनाया जाएगा, एससीओ ईयर ऑफ कल्चर। तो उसी के अंदर क्योंकि इस साल इसके 20 इयर्स ऑफ सेलिब्रेशन हो जाते हैं, तो आपको मैं कुछ फैक्ट्स एससीओ से रिलेटेड बता दूं कि इसको अनाउंस किया गया था 2001 में, लेकिन ये फोर्स में आया था 2003 में।
तो अगर आप इसकी मेंबर कंट्रीज देखें तो China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, ये सारे फाउंडर मेंबर्स थे। इंडिया और पाकिस्तान पहले ऑब्जर्वर स्टेटस में थे, लेकिन 2017 में इनको जो है वो मेंबर डिक्लेयर किया गया है। महाशर्त प्लेटफॉर्म जो है, जितने भी दिव्यांग लोग हैं उनको फ्री में असिस्टिव डिवाइसेस देने के लिए किस स्टेट ने लॉन्च किया है? तो आंसर है बी, महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र ये जो ऐप है महाशर्त ऐप जो है इसको 2021 मार्च से प्ले स्टोर पे अवेलेबल होगी, जिसमें कि जितने भी दिव्यांग लोग हैं वो फ्री में फ्री ऑफ कॉस्ट डिवाइसेस को ले सकते हैं। नेक्स्ट है international universal health coverage day जो है वो किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है बी, दिसंबर ट्वेल्थ। 2017 में यूनाइटेड नेशंस ने इस दिन को डिक्लेयर किया था international universal health coverage day, और इस साल इसका जो थीम है वो है health for all, health for all protect everyone, protect everyone. Next question है social entrepreneur of the year award जो है वो किसको मिला है? Social entrepreneur of the year award जो है वो अशरफ पटेल को मिला है। ये जो है ये को फाउंडर हैं प्रवाह और कमुटनी यूथ कलेक्टिव की, और ये जो अवार्ड है social entrepreneur of the year award ये 2010 से Schwab foundation for social entrepreneurship और जुबिलेंट भारतीय फाउंडेशन जो है इन्होंने मिलके ये अवार्ड जो है ये सेटअप किया है। अभी हाल ही में ninth edition of sustainable mountain development summit जो है वो कहाँ पे हुई है? सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट जो है वो देहरादून में कंडक्ट की गई है, और इसका जो थीम है वो है emerging pathways for building a resilient post COVID nineteen mountain economy, adaptation, innovation and acceleration. Next है Time magazine 2020 person of the year. कितनी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, और इस साल जो टाइम्स मैगजीन के पर्सन ऑफ ईयर हैं वो हैं बी, अमेरिकन जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं जो बिडन, और जो वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट हुई हैं कमला हैरिस। ये लोग Time magazine of person of the year हैं, और जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो 2016 के पर्सन ऑफ ईयर थे। और ये जो ट्रेडिशन है टाइम्स का पर्सन ऑफ ईयर इलेक्ट करने का, ये 1927 में स्टार्ट हुआ था। जो क्लैरियन कॉल है फिटनेस का डोज आधा घंटा रोज, ये किसने दिया है? ये रिसेंटली किसी एग्जाम में भी पूछा गया था, और ये इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है अभी उन्होंने इस इसकी बहुत ज़्यादा इसको बहुत ज़्यादा अपलॉड किया है इंडिया के स्टेप को, तो इसको प्राइम मिनिस्टर ने दिया है under fit India movement.
सो सब याद रखें, फिटनेस का डोज आधा घंटा रोज। नेक्स्ट, दिसंबर 2020 में कौन सी जो अरब कंट्री है उन्होंने अपना इसराइल के साथ अपने रिलेशन को नॉर्मलाइज किया है? तो आंसर है इसमें डी मोरक्को। मोरक्को जो है वो अगस्त 2020 से लेके अभी तक फोर्थ कंट्री हो गई है जिन्होंने इसराइल के साथ अपने रिलेशन को नॉर्मलाइज किया है। इस साल सबसे पहले यूएई, बहरीन, फिर सूडान ने और अब मोरक्को ने जो है वो रिलेशनशिप को नॉर्मलाइज किया है। तो आप देख सकते हैं जो इजिप्ट है, इजिप्ट ने 1979 में किया था। जो जॉर्डन है इन्होंने 1994 में किया था और बाकी जो कंट्रीज हैं उन्होंने 2020 में किया है। यूएई, बहरीन, सूडान और अब मोरक्को ने किया है। तो आपको मैं कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है वो मोरक्को से रिलेटेड भी बताना चाहती हूँ, क्योंकि आपको एग्जाम में हो सकता है कि कुछ मोरक्को से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए रेदर देन इस टॉपिक पे। अब मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री जो है वो मोरक्को और वेस्टर्न सहारा की बताऊंगी। आप इनकी अफ्रीका में लोकेशन देख सकते हैं। अफ्रीका की ये नॉर्दर्न साइड में है, नॉर्थ वेस्ट में है, इन नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका है ये। और आप देख सकते हैं कि ये वेस्टर्न सहारा है और इतना एरिया जो है वो मोरक्को का है। और ये एरिया जो वेस्टर्न सहारा का है इसको मोरक्को, मोरक्को ने इलीगली ऑक्यूपाई किया हुआ है। जो वेस्टर्न सहारा है ये एक स्पेनिश कॉलोनी थी जो कि 1884 में स्पेन के अंडर आई और 1957 में जो मोरक्को है ये फ्रांस के अंडर था। ये, ये जब इससे जब फ्री हुआ, जब इंडिपेंडेंट हुआ फ्रेंच से, तब इसने वेस्टर्न सहारा की ये जो एरिया है इसको इलीगली ऑक्यूपाई कर लिया और तब से इस एरिया पे वो अपना क्लेम बना के बैठा हुआ है। और अभी हाल ही में यूएस ने क्या किया है कि इसके इस, इसका जो क्लेम है इसको एक्सेप्ट किया है कि हाँ तुम, तुम करेक्ट हो, ये एरिया तुम्हारे अंडर आना चाहिए। इसी के चलते जो मोरक्को है उसने पीस डील साइन की है विद इसराइल। और मोरक्को जो है वो 80% जो वेस्टर्न सहारा है उसको कंट्रोल करता है। और जो वेस्टर्न सहारा है ये अपने फॉस्फेट रिजर्व्स के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है। इसके पास रिच रिजर्व्स हैं फॉस्फेट के, जिसके चलते जो मोरक्को है वो इसको डोमिनेट करना चाहता है। नेक्स्ट, इंडिया की कौन सी पहली स्टेट है जिसने कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के साथ साइन किया है वर्ल्ड क्लास इंक्यूबेशन सेंटर बनाने के लिए एंटरप्रेन्योर्स के लिए? तो सबसे पहले मैं हर, हर क्लास में ये कहती हूँ कि जब भी कोई चीज़ फर्स्ट होती है तो एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसका आंसर है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ने एमओयू साइन किया है। जो कॉर्नेल यूनिवर्सिटी है ये न्यूयॉर्क में है न्यूयॉर्क यूएस की ये यूनिवर्सिटी है जिसके साथ प्रोजेक्ट साइन हुआ है। अभी हाल ही में कोलिवर ब्रिज जो है उसको किस स्टेट की रोड ट्रांसपोर्ट हाईवे मिनिस्टर ने जो है वो इनॉग्रेट किया है और कौन से कौन से ये रिवर पे है? तो आपको कॉलिवर ब्रिज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो कॉलिवर ब्रिज जो है ये बिहार में है और बिहार में रिवर सोन पे है। और ये ब्रिज जो है ये मेजर रोड है for transport between Bihar and UP. National Centre for Divyang Empowerment को रिसेंटली सीआरपीएफ ग्रुप सेंटर में कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है नेशनल सेंटर फॉर दिव्यांग? तो ये हैदराबाद में किया गया है और ये हाकिमपेट नियर हैदराबाद जगह है जहाँ पे इसको इनॉग्रेट किया गया है। और ये पहली ऐसी इस्टेब्लिशमेंट है जिसमें कि जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के जो वॉरियर्स हैं जिनको लाइफ थ्रेटनिंग इंजरीज हो जाती हैं ड्यूटी करते समय, उनको रीस्किल किया जाएगा, रिहेबिलिएट किया जाएगा उन लोगों को, उसके लिए इस सेंटर को खोला गया है। तो पहली ऐसी फैसिलिटी है। जो भारत संचार नगर लिमिटेड है उन्होंने रिसेंटली पार्टनरशिप जो है वो साइन की है सैटेलाइट बेस्ड जो narrow band internet of things है उसके लिए, किसके साथ? तो स्काइलोटेक इंडिया के साथ। आंसर इज ए. और इसके अंदर क्या है कि जो इंडिजिनसली जो स्काइलो के जो जो स्काइलो डेवलप किया है उसके थ्रू जो बीएसएनएल की जो सैटेलाइट ग्राउंड इंफ्रास्ट्रक्चर है वो पैन इंडिया कवरेज देगा इंक्लूडिंग इंडिया सीज। और ये मेड इन इंडिया सोल्यूशन है और डिजिटल इंडिया का जो विजन है प्राइम मिनिस्टर का उसी के अकॉर्डिंग ये वर्क करेगा। हाल ही में PM Vani prime minister wifi access network interface जो प्रोग्राम जो लॉन्च हुआ है, prime minister wifi access network interface, कितने एग्जाम्स में केवल आपको फुल फॉर्म ही पूछी जाती है स्कीम की, तो इससे रिलेटेड कौन सी जो स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट इनकरेक्ट है। तो ये गवर्नमेंट का अटेम्प्ट है वायरलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ाने का, वायरलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ाने का प्रयास है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा है कि पब्लिक डेटा ऑफिसेज जो हैं उनको सेटअप किया जाएगा, जैसे पहले पीसीओ होते थे पब्लिक कॉल ऑफिसेज, उसी हिसाब से पब्लिक डाटा ऑफिसेज खोले जाएंगे, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। जो पब्लिक डाटा ऑफिसेज हैं वो इस्टेब्लिश करेंगे, ऑपरेट करेंगे और मेंटेन करेंगे जो वानी की कंप्लेंट्स है वाईफाई एक्सेस पॉइंट्स की केवल उनको, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। इसी के साथ ही पीडीओ एग्रीगेटर्स को भी सेटअप किया जाएगा जो कि ऑथराइजेशन का काम करेंगे, इन सबको ऑथराइज करेंगे। और नेक्स्ट है जो सेंट्रल रजिस्ट्री है ऐप प्रोवाइडर्स की, उसको ministry of home affair handle करेगा, तो दिस इज इनकरेक्ट। इसको centre for development of telematics जो कि सी डॉट है, सी डॉट जो है वो इसकी रजिस्ट्री को हैंडल करेगा।
Ministry of science and technology के अंडर ये आता है, तो सी डॉट जो है वो इसकी रजिस्ट्री को हैंडल करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे जो है वो किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है ए, दिसंबर 9 को। 2003 में यूएन ने इस्टेब्लिश किया था इस दिन को और 2005 में ये फोर्स में आई ये कन्वेंशन, और इस साल इसका थीम था recover with integrity, recover with integrity. तो आपको कुछ डेज के साथ साथ थीम्स को भी माइंड में रखना होता है क्योंकि एग्जाम में यूजुअली पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के यूनेस्को, मध्य प्रदेश की जो cities UNESCO world heritage cities के अंदर इंक्लूड की गई हैं उनको रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, कौन सी गलत है, आपको वो बतानी है। पहली है जो हिस्टोरिकल फोर्ट सिटीज ग्वालियर और ओरछा जो है मध्य प्रदेश में, उनको इंक्लूड किया गया है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। इन दोनों सिटीज़ को सिलेक्ट किया गया है। तो आपको सिंपल क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि कौन सी सिटीज़ को इंक्लूड किया गया है। अगर आपको इन दोनों सिटीज़ का नाम दिया जाता है तो ये दोनों मध्य प्रदेश में है, और अगर पूछा जाता है मध्य प्रदेश में तो ग्वालियर और ओरछा है। दूसरा है ग्वालियर जो है इसको नाइन्थ सेंचुरी में इस्टेब्लिश किया गया था और यहाँ रूल किया गुर्जा, गुर्जार प्रतिहारा जो किंगडम थे, तोमार, बघेल, कछावो और जो सिंधियास थे इन्होंने, तो ये बिल्कुल करेक्ट है, ये रूलिंग डायनेस्टीज थी यहाँ की। थर्ड है कि ओरछा जो है अपने पैलेसेस और टेम्पल्स के लिए जाना जाता है। सास बहू, सास बाहू जो का जो मंदिर है वो भी ओरछा में है, तो दिस इज इनकरेक्ट। ये मंदिर जो है ये ग्वालियर में है। ये इलेवेंथ सेंचुरी का ट्विन टेम्पल है जो कि डेडिकेटेड टू लॉर्ड विष्णु है, तो ये ग्वालियर में है। नेक्स्ट ओरछा जो है वो बुंदेला किंगडम की सिक्सटीन सेंचुरी में कैपिटल थी, दिस इज करेक्ट. ओरछा जो है इसमें बहुत सारे फेमस स्पॉट्स हैं जैसे कि राजमहल, जहांगीर महल, रामराजा टेम्पल, राय परवीन महल, लक्ष्मी नारायण मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी हाल ही में किसको first chief executive officer appoint किया गया है डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का? फर्स्ट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, तो ये जो फर्स्ट है पहले वही इंपॉर्टेंट है, फिर इंटरनेशनल बॉडी है और उसमें कोई इंडियन अपॉइंट हुआ है जो इस इस क्वेश्चन को और भी इंपॉर्टेंट बना देता है। तो सबसे पहली जो ऑप्शन है टेड्रोस एडनॉम गेब्रियस, ये जो है ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल हैं करंट। तो आपको डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन जो है उसके साथ डब्ल्यू एच ओ को कंफ्यूज नहीं करना है। डब्ल्यू एच ओ की हेल्प के लिए ये जो डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन एक इंडिपेंडेंट ग्रांट मेकिंग एजेंसी है जिसको कि मई 2020 में बनाया गया है। इसको अभी हाल ही में फॉर्म किया गया है, इसीलिए इसके फर्स्ट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं और वो हैं इंडियन ओरिजिन के अनिल सोनी, इंडियन ओरिजिन के अनिल सोनी। तो ये डायरेक्टर जनरल हैं, ये डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के फर्स्ट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं और इसके भी जो हेडक्वार्टर्स हैं वो जिनीवा में ही हैं डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के। Next question, international mountain day जो है वो किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है बी, दिसंबर 11 को। 2003 से लगातार ये दिन मनाया जा रहा है। और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उसके गोल 15 में, 15 के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। और इस साल इसका जो थीम था वो था माउंटेन बायोडाइवर्सिटी, माउंटेन बायोडाइवर्सिटी ये थीम था इंटरनेशनल माउंटेन डे का। Next 2020 United Nations investment promotion award जो है किसको मिला है? तो answer is a, invest India को मिला है। एग्जाम ये क्वेश्चन आपको दोबारा दोबारा पूछा जाएगा। United Nations investment promotion award किसको मिला है? इन्वेस्ट इंडिया को मिला है। और ये वर्ल्ड में जो भी इन्वेस्टमेंट प्रमोशन की एजेंसीज हैं उनकी, उनमें जो बेस्ट प्रैक्टिसेस के लिए जिसको पिक किया जाता है उसको ये अवार्ड मिलता है। और 180 नेशनल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी में से इंडिया की इन्वेस्ट इंडिया को विनर पिक किया गया है और ये अवार्ड देता है United Nations Conference on Trade and Development. Virtual India Mobile Congress 2020 जो है उसका थीम क्या था? तो उसका थीम था inclusive innovation, smart, secure, sustainable. So A is the correct answer. इसको ऑर्गेनाइज किया था डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस और cellular operators association of India ने। नेक्स्ट, बांग्लादेश ने अपना पहला, बांग्लादेश ने अपना फर्स्ट प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट अब आज़ादी के बाद किस कंट्री के साथ साइन किया? मतलब 1971 के बाद पहली बार प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट किस कंट्री के साथ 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 साइन किया है? तो वो इंडिया नहीं है, भूटान है। तो Bhutan is the correct answer. 1971 में जब बांग्लादेश फॉर्म हुआ था तो भूटान दुनिया की पहली कंट्री थी जिसने बांग्लादेश को इंडिपेंडेंट कंट्री के रूप में माना था, उसके बाद इंडिया था। हाल ही में किस स्टेट ने 10 न्यू कंजर्वेशन रिजर्व्स और एक सेंचुरी को डिक्लेयर किया है? तो सडनली 11 न्यू जगह को अपॉइंट किया गया है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आंसर है महाराष्ट्र। इसमें जो सेंचुरी है वो है कन्हल गांव और 10 new reserve, 10 new conservation reserves हैं। Next, international day of persons with disabilities किस दिन मनाया जाता है? दिव्यांग लोगों का जो स्पेशल दिन है वो किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है बी, दिसंबर 3 को। और इस साल इसका जो थीम है वो था building back better towards a disability inclusive, accessible and sustainable post COVID nineteen. और इसमें जो ऑप्शन ए है वो है दिसंबर 1, जिसको मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स डे के रूप में।
और इस साल इसका जो थीम है वो था ending H I V AIDS epidemic resilience and impact. और इसमें जो दिसंबर फोर है इसको नेवी डे के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन जो इंडियन नेवी थी उन्होंने पाकिस्तानी जो वेसल थे कराची हार्बर पे ड्यूरिंग इंडिया पाकिस्तान वॉर 1971 उनको काफ़ी ज़्यादा डैमेज पहुंचाया था। तो मैं आपको पहले ही बोल रही हूँ कि 71 से रिलेटेड अगर कोई दिन, कोई डेट, कोई भी प्रोग्राम चल रहा है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंडिया में नेवी डे किस दिन मनाया जाता है? दिसंबर फोर को, और एड्स डे दिसंबर वन को, और दिसंबर थ्री को international day of persons with disabilities. किसको पहली बार Times magazine first ever kid of the year award मिला है? तो आंसर है ए, गीतांजलि राव को, इंडियन ओरिजिन है। और ये जो ये फिफ्टीन इयर्स की गर्ल है और इन्होंने बहुत, इन्होंने कोई ऐप इन्वेंट की है जिसमें कि जो पानी में जो लेड कंटामिनेशन है with the help of carbon nanotubes उसको डिटेक्ट किया जा सकता है। और इन्होंने और एक ऐप डिज़ाइन की है साइबर बुलिंग को रोकने के लिए। रामायण क्रूज टूर जो है सरयू रिवर पे इन अयोध्या लॉन्च किया जाएगा by ministry of ports shipping and waterways. तो आंसर इज बी। और ये इस फैक्ट से एक और फैक्ट है कि मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग का नाम बदल के इस साल क्या रख दिया गया है? Ministry of ports shipping and waterways. Ministry of ports shipping and waterways जो है वो रामायण क्रूज टूर को स्टार्ट करेंगी सरयू रिवर पे जो कि है अयोध्या में, लेकिन अभी किया नहीं है, किया जाएगा। और ये पहला लग्जरी क्रूज होगा और national national waterway forty, national waterway forty. India का पहला हंड्रेड ऑक्टेन पेट्रोल जो है उसको किसने अभी लॉन्च किया है हाल में? हंड्रेड ऑक्टेन पेट्रोल जो है उसको इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने लॉन्च किया है, आईओसी ने। और अभी सिर्फ टेन सिटीज में लॉन्च हुआ है, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, आगरा, जयपुर, चंडीगढ़, लुधियाना, मुंबई, पुणे और अहमदाबाद। और वर्ल्ड में सिर्फ सिक्स कंट्रीज हैं जिसमें हंड्रेड ऑक्टेन जो पेट्रोल है वो पाया जाता है, वो है US, Germany, Greece, Indonesia, Malaysia and Israel and Israel. अभी तक सिक्स कंट्रीज में है और हम सेवेंथ कंट्री हुए हैं। और अगर आपको पूछा जाए कि हंड्रेड ऑक्टेन पेट्रोल होता क्या है, तो एक लेमैन लैंग्वेज में बताऊंगी कि जो ऑक्टेन रेटिंग है रेटिंग है वो फ्यूल स्टेबिलिटी के लिए मानी जाती है। मतलब कि जितना हाईएस्ट ऑक्टेन नंबर होगा पेट्रोल का उतना ही रेजिस्टेंस होगा पेट्रोल मिक्सचर टू नॉक।
नॉक कब होता है? जब फ्यूल जो है वो प्री मेच्योरली इग्निट हो जाता है इंजन के सिलेंडर में, जिससे कि जो एफिशिएंसी है वो कम हो जाती है और इंजन को ज़्यादा डैमेज होता है। लेकिन अगर आप हाई ऑक्टेन पेट्रोल यूज़ करते हैं तो प्री मेच्योर इग्निशन नहीं होती, नॉक नॉक अवॉइड होता है। तो आपको इस टर्म को भी माइंड में रखना होगा, नॉक टर्म को। हाल ही में कौन सी कंट्रीज जो हैं वो न्यूज़ में थी जो कि बहुत सालों बाद जो है वो इंडिया से उन्होंने राइस इंपोर्ट किया है, इंडिया से राइस लिया है? चाइना और वियतनाम। तो आंसर है सी, चाइना और वियतनाम जो है ऑलमोस्ट दोनों ने ही थ्री डिकेड्स के बाद इंडिया से चावल लिया है। इंडिया जो है वो world's biggest exporter of rice है और चाइना जो है वो बिगेस्ट इंपोर्टर है। अभी हाल ही में इंडियन आर्मी ने कौन सी नई पोस्ट को क्रिएट किया है? तो पहली ऑप्शन है deputy chief of army staff strategy, दूसरी है डायरेक्टर जनरल इंफॉर्मेशन वॉरफेयर। तो आंसर है C, both A and B. जब डोकलाम क्राइसिस हुआ था तभी, तब से ये प्लानिंग चल रही थी कि इस पोस्ट को बनाया जाएगा। पहले क्या होता था कि जो डायरेक्टोरेट ऑफ मिलिट्री ऑपरेशंस थे एंड जो directorate of military operations and military intelligence थे और जो ऑपरेशनल लॉजिस्टिक थे और अभी जो डायरेक्टर जनरल इंफॉर्मेशन वॉरफेयर हैं, ये जो हैं ये पहले इंडिविजुअली जाके जो वाइस चीफ हैं उनको रिपोर्ट करते थे, लेकिन अब ये जो न्यू पोस्ट है, न्यू डेप्टी चीफ स्ट्रेटेजी, ये जो है डायरेक्ट इन इन सारी से इंफॉर्मेशन लेंगे और ये सिंगल पॉइंट एडवाइस देंगे to vice chief on operational issues, इसलिए ये पोस्ट क्रिएट की गई है। Next question, Padma Bhushan awardee महाशय धर्मपाल गुलाटी जो हैं किस किस ब्रांड के लिए जाने जाते हैं? अभी हाल ही में उनकी डेथ हुई है, उनको पद्म भूषण मिला था 2019 में, तो वो एमडीएच जो मसाले का ब्रांड है उसके लिए जाने जाते हैं। I am sure आप लोगों ने ये ऐड तो टीवी पे बहुत बार देखी होगी। तो कितनी बार जो कॉमन ऐसी पर्सनैलिटीज होती हैं उनके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है। तो अभी रिसेंटली उनकी डेथ हुई है, उनको मसाला किंग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है, आपको बताना है कि कौन सी सही है। पहली है कि जो सार्स कोविड कोविड टू जो वेरिएंट है, जो अभी म्यूटेशन होके जो नया वायरस आया है, उसको क्या नाम दिया गया है? वेरिएंट ऑफ कंसर्न वीओसी 2020 1201। तो ये बिल्कुल करेक्ट है। पहले इसको वेरिएंट अंडर इन्वेस्टिगेशन कहा कहा गया था, अब इसका नाम वेरिएंट ऑफ कंसर्न रखा गया है। सेकंड है निग्लेरिया फॉलेरी जो है ये ब्रेन ईटिंग अमीबा है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। तो पहले ये, ये दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। ये जो न्यूज़ है बहुत ज़्यादा हाईलाइट में रहा निगलेरिया फुलेरी का कि ये एक अमीबा है जो ब्रेन ईटिंग है। तो आप देख सकते हैं कि इस, इस पिक में दिखाया गया है कि ये इसकी जो एंट्रेंस पॉइंट है वो कहाँ है, तो ये जो नोज से ही एंटर करता है और सीधा ब्रेन में जाता है, जहाँ की ये ब्रेन टिश्यू को डिस्ट्रॉय करता है। और ये सिंगल सेल्ड अमीबा है और इसका जो केसेस हैं सबसे ज़्यादा यूएस में ही आए थे। और इसमें क्लियर है कि आप इसको पानी पीने से ये आपके अंदर नहीं जा सकता। टिपिकली ये जो वार्म फ्रेश वाटर जहाँ भी होगा, जहाँ लेक्स या रिवर्स में जो लोग उसमें स्विम करेंगे, ये ये उन्हीं पे ही, उन्हीं के अंदर ही ये जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम्पी चैरियट जो है विजय विठला टेंपल कॉम्प्लेक्स में किसको डेडिकेटेड है? तो आंसर है ए, गरुड़ को। गरुड़ जो है वो व्हीकल है लॉर्ड विष्णु का। कितनी बार कितनी बार ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो लॉर्ड विष्णु का व्हीकल है गरुड़। तो जो जो हम्पी चैरियट है इसलिए न्यूज़ में था कि अभी रिसेंटली आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने उसको बैरिकेड किया है, क्योंकि बहुत सारे लोग थे जो उसके ऊपर खड़े होकर पिक्स लेते थे और इससे वो जो वो जो स्ट्रक्चर है बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा था। तो आप पिक्चर में देख सकते हैं ये जो चैरियट है यही वो हम्पी का चैरियट है। और इंडिया में तीन ही फेमस स्टोन चैरियट हैं। पहला है कोणार्क में उड़ीसा में, दूसरा महाबलीपुरम तमिलनाडु में और तीसरा हम्पी इन कर्नाटका। और इसको विजयनगर रूलर्स ने बनाया था फोर्टीन टू सेवनटीन सेंचुरी के टाइम पे। और अभी जो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो फिफ्टी रुपीज़ का जो नया नोट इशू किया है उसके पीछे भी हम्पी के इस चैरियट की फ़ोटो है। तो कई बार आपको ऐसे फैक्ट भी पूछ लिए जाते हैं कि उस पर किस किस हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट की पिक है। जो फिफ्टी रुपी का जो नोट है उसमें हम्पी के चैरियट की पिक है। रिसेंटली इंडिया ने अपने किस आइलैंड को हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक डिक्लेयर सर्टिफाई किया है? हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक। तो आंसर है बी, लक्षद्वीप को। इसको गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था नवंबर फर्स्ट को, जो कि इसका फिफ्टी फिफ्थ फॉर्मेशन डे था। लेकिन ये हाल ही में इसलिए न्यूज़ में था कि गवर्नमेंट का जो स्कीम है one district one product, one district और वन प्रोडक्ट, उसके अंदर जो लक्षद्वीप है ये फूड प्रोसेसिंग स्टार्ट कर रहा है, जिसमें कि पहले सिर्फ सिक्स मंथ्स तक ही कोकोनट का काम होता था, बाकी टाइम वहाँ एम्प्लॉयमेंट की दिक्कत थी। अब ये राउंड द ईयर कोको जो कोकोनट है उस उसके जो प्रोडक्ट्स हैं उन पे काम करेगा और इसको हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक डिक्लेयर किया गया। इससे पहले 2016 में सिक्किम को हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट डिक्लेयर किया गया था। लक्षद्वीप से रिलेटेड एक और क्वेश्चन एग्जाम्स में बड़ा कॉमन होता है कि कितनी बार चार यूनियन टेरिटरीज दे दी जाती हैं, पूछा जाता है कि स्मॉलेस्ट कौन सी है। तो जो लक्षद्वीप है इंडिया की स्मॉलेस्ट यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, इसका एरिया 32 स्क्वायर किलोमीटर है और इसकी जो कैपिटल है वो कावरत्ती है।
इंडिया में कौन सा हाल ही में फर्स्ट इंस्टीट्यूशन, फिर से फर्स्ट है, फर्स्ट इंस्टीट्यूशन है जिसको कि यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन अवार्ड मिला है इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में। तो आंसर है हेल्पेज इंडिया को। यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड जो है उसके द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है और ये अवार्ड इससे पहले 1992 में 28 इयर्स पहले जेआरडी टाटा को मिला था। जेआरडी टाटा के बाद अब ये अवार्ड जाके किसी इंडिया में किसी को मिला है। इस अवार्ड को यूएन ने जो है वो 1981 में इस्टेब्लिश किया था। अभी हाल ही में पद्मश्री अवार्डी इंडियन डांसर जो उस्ताद देबू हैं उनकी डेथ हुई है। वो एक यूनिक डांस के लिए जाने जाते थे जिसमें वो दो डांस फॉर्म को मिक्स किया था उन्होंने। तो आंसर है ए, कथक और कथकली। इन दोनों को मिला के उन्होंने अपना एक new form of dance invent किया था जिसके लिए वो जाने जाते थे। उनको पद्मश्री मिला था 2007 में। जितने भी नॉमिनेटेड आर्टिस्ट होते हैं जब उनसे रिलेटेड कोई भी फैक्ट आता है तो आपको, अगर वो न्यूज़ में रहते हैं ड्यू टू एनी रीज़न, तो आपको एग्जाम में ज़्यादातर पूछा जाता है उसी साल उन्हीं के ऊपर। नेक्स्ट, मातृ सहयोगिनी समिति जो है, better monitoring of services at anganwadis, कहाँ पे इसको लॉन्च किया गया है? तो आंसर है डी, मध्य प्रदेश में। इसको मदर्स कॉपरेशन कमेटीज भी कहा जाता है। हर कमेटी में टेन मदर्स होंगी, प्लस वहाँ की जो ग्राम पंचायत की जो महिला होगी वो इसको हेड करेंगी। इसका मोटिव यही है ताकि जितने भी चिल्ड्रन बिलो सिक्स इयर्स हैं, बिटवीन सिक्स मंथ्स और three years, between three years and six year, adolescent girls और प्रेग्नेंट वुमेन या लैक्टेटिंग जो मदर्स हैं उनको जो खाना मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि जो मदर्स हैं वो बेटर सुपरविजन कर पाएँ कि जो फूड है वो न्यूट्रिशियस है या नहीं। Ramanujan prize for young mathematicians 2020 जो है वो किसको मिला है? तो आंसर है ए, कैरोलिना को मिला है, डॉक्टर कैरोलिना। ये institute for pure and applied mathematics Rio de Janeiro Brazil Brazil में है और ये पहली नॉन इंडियन है, पहली नॉन इंडियन हैं जिनको ये प्राइज मिला है फॉर अल्जेब्रिक ज्योमेट्री। और ये प्राइज हर साल यंग मैथमेटिशियंस को दिया जाता है जो कि 45 इयर्स की एज से कम हो। इस अवार्ड को department of science and technology ने इंस्टीट्यूट किया था श्रीनिवास रामानुजन की मेमोरी में। तो इस साल जो विनर है वो कैरोलिना हैं जो कि रियो डी जेनेरियो ब्राजील से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रिसेंटली भूटान ने अपना फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशन इनमें से कौन सी कंट्रीज के साथ स्टार्ट किया है? तो आंसर है इसराइल एंड जर्मनी। तो आंसर है सी, जर्मनी के साथ जो था वो नवंबर में साइन किया था और इसराइल के साथ जो है अभी दिसंबर में साइन किया गया है। भूटान की इस, इसी के साथ अब 54 कंट्रीज के साथ जो डिप्लोमेटिक टाइज हैं इंक्लूडिंग यूरोपियन यूनियन।
और अगर हम इसराइल की बात करें तो अभी हम हाल ही में फैक्ट पढ़े हैं, पीछे ही पढ़े हैं, पर फिर उसको रिमाइंड करते हैं कि इस साल अगस्त से लेके अभी तक फोर कंट्रीज ने अपनी रिलेशनशिप नॉर्मलाइज किए हैं, UAE, Bahrain, Sudan and Morocco. ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रेलेवेंट आपको दोबारा दोबारा पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लाइकोलिपिड लिपोरेबोनोमैनन जो है ये यूरिन में बायोमार्कर के तौर, तौर पे काम करेगा किस बीमारी के डायग्नोज में? तो आंसर है ट्यूबरक्लोसिस। जो आईआईटी मद्रास है उन्होंने रिसेंटली एक टेस्ट डेवलप किया है जिसमें कि जो यूरिन सैंपल है उसी से पता चल जाएगा। अगर यूरिन में एलएएम पाया जाता है तो जो पर्सन है वो टीबी से इन्फेक्टेड है, क्योंकि जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस है एलएएम उसकी सेल वॉल या सेल मेम्ब्रेन का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है और ये अगर किसी को टीबी होगा तो उसके ब्लड में एलएएम जो है वो रिलीज हो रहा होगा, तो वो यूरिन से पास आउट होता है, तो यूरिन से पता चल जाएगा कि वो टीबी से इन्फेक्टेड है पर्सन या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भसान चर जो जगह है न्यूज में थी कौन सी कंट्री में है? तो आंसर है बांग्लादेश में। आप मैप में देख सकते हैं कि बांग्लादेश के यहाँ, बांग्लादेश के अंदर वो जगह नहीं है, ये जो आइलैंड है इस आइलैंड का जो नाम है वो भसान चर है। इसका एरिया देखिए सिक्स पॉइंट सेवन, इसका एरिया देखिए सिक्स पॉइंट सेवन स्क्वायर किलोमीटर है। ये बहुत छोटी सी जगह है जो रिसेंटली इमर्ज हुई है, पहले नहीं थी। और ये जो चर लैंड्स हैं ये कॉमन फीचर है मेघना और पद्मा रिवर्स के बीच में। इसका मतलब ही होता है शिफ्टिंग लैंड मास। आप देख सकते हैं भसान चर का मीनिंग है फ्लोटिंग आइलैंड्स, जो कि 20 साल पहले ही इमर्ज हुआ है और हर साल जून से सितंबर के टाइम पे यहाँ बहुत ज़्यादा फ्लड आ जाता है। और ये इसलिए न्यूज़ में था क्योंकि बांग्लादेश में जो रोहिंग्या मुस्लिम्स आए हैं म्यांमार के वायलेंस के बाद, उन सबको बांग्लादेश यहाँ पे शिफ्ट कर रहा है। तो अभी यूएन जो है वो बांग्लादेश से परमिशन ले रहा था कि वो यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं कि क्या ये, क्या ये जगह रोहिंग्या के रहने के लिए सेफ है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि जो कॉक्स बाजार है उससे जो म्यांमार की जगह है यहाँ से ये इसकी इसकी दूरी कितनी है। तो जो रखाइन स्टेट है म्यांमार की, जो रोहिंग्याज है वो यहाँ से कॉक्स बाजार की तरफ आए हुए थे, अब उनको यहाँ से यहाँ शिफ्ट किया जाएगा। इंडिया पोस्ट और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है इन्होंने जो आ, डाक पे की जो ऐप लॉन्च की है उसके अंदर कौन, इनमें से कौन सी सर्विसेज जो वो हैं वो मिलेंगी। तो पहली है डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र, जिससे कि आप अपने डियर वंस को पैसे भेज सकते हैं, तो ये करेक्ट है। दूसरी है वर्चुअल डेबिट कार्ड, जिसमें कि स्कैन क्यूआर कोड भी होगा, तो ये भी करेक्ट है। थर्ड है यूटिलिटी बिल पेमेंट सर्विसेज, ये भी करेक्ट है, तो D is the correct answer. इसी के साथ साथ बैंकिंग सर्विसेज मिलेंगी टू एनी बैंक कस्टमर्स।
तो जो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो है, इसको department of post ministry of communication ने 2008, 2018 में फॉर्म किया था और ये 100 परसेंट जो है owned by government of India है। नेक्स्ट, अभी हाल ही में यूएस ट्रेजरी ने किन कंट्रीज को लेबल किया है एज करेंसी मैनिपुलेटर्स, जो जो लोग करेंसी को मैनिपुलेट करते हैं। तो आंसर है डी, स्विट्जरलैंड, वियतनाम, इंडिया। तो यूएस ट्रेजरी एक्चुअल में करेंसी मैनिपुलेटर किसको कहती है? वो उस कंट्री को कहती है जो कि अपना जो एक्सचेंज रेट है उसको इन्फ्लुएंस करता है यूएस डॉलर के अगेंस्ट अनफेयर कॉम्पिटिटिव एडवांटेज के लिए इंटरनेशनल ट्रेड में। तो वो तीन क्राइटेरिया उन्होंने फिक्स किया है, अगर उन तीनों में से कोई कंट्री सेटिस्फाई करती है तो वो लोग उसको मैनिपुलेटर का लेबल दे देते हैं। जैसे कि अगर किसी कंट्री कंट्री का dollar twenty billion plus dollar twenty billion plus अगर किसी का ट्रेड सरप्लस हो जाता है यूएस के साथ, तब वो लोग उसको डिक्लेयर कर देते हैं। अगर फॉरेन करेंसी इंटरवेंशन जो है टू परसेंट ऑफ जीडीपी जो है वो एक्सीड करती है, तब डिक्लेयर कर दिया जाता है। अगर ग्लोबल करंट अकाउंट सरप्लस जो है वो टू परसेंट एक्सीड करता है ऑफ जीडीपी, तब उसको मैनिपुलेटर डिक्लेयर कर दिया जाता है। अभी हाल ही में union minister of external affairs ने सिक्स स्क्वैश कोर्ट्स की जो फाउंडेशन है वो रखी है, तो कहाँ पे? तो आंसर है न्यू दिल्ली में। मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम जो दिल्ली का है वहाँ पे सिक्स स्क्वैश कोर्ट्स बनेंगे। और अगर स्क्वैश की बात करें तो सौरव घोषाल, दीपिका पल्लिकल एंड जोशना चिनापा, ये जो नाम है ये स्क्वैश के इमर्जिंग जो जो मेजर प्लेयर्स हैं उनके हैं। नेक्स्ट, इनमें से कौन से जो रेल लिंक हैं वो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में हैं? जैसे पेट्रापोल और बेनेपॉल जो है बांग्लादेश के बीच में ये करेक्ट हैं। दूसरा है गेदे और दर्शना, ये भी करेक्ट हैं। थर्ड है सिंगाबाद और रोहानपुर, ये भी करेक्ट है। इसी के साथ जो फोर्थ है वो है राधिकापुर इंडिया में और बिरौल इन बांग्लादेश। और अभी ये जो न्यूज़ है इसलिए इम्पॉर्टेंट थी क्योंकि अभी हाल ही में हल्दीबरी और चिलाहाटी जो रेल लिंक है उसको स्टार्ट किया गया है, जो कि फिफ्थ रेल लिंक है जिसको फंक्शनल किया गया है। 1947 के टाइम जब इन, जब इंडिया की पार्टीशन हुई उस समय इंडिया और जो ईस्ट पाकिस्तान है जो अब बांग्लादेश है उसके बीच में सेवन रेल लिंक्स थे जिनको कि ब्रिटिशर्स ने ही स्टार्ट किया हुआ था, जिनको कि अब रिवाइव किया जा रहा है, जिसमें कि पांच हमने डिस्कस किए हैं, जो फिफ्थ है वो अभी वो भी जो है वो स्टार्ट हुआ है।
तो आप इसकी लोकेशन दे सकते हैं। इंडिया में हल्दीबरी जो है वो यहाँ पे है और ये बांग्लादेश की लोकेशन है जिनके बीच में रेल लिंक जो है वो स्टार्ट किया गया है। हाल ही में जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने स्वर्णिम विजय मशाल जो है वो स्टार्ट की थी कहाँ से? तो नेशनल वॉर मेमोरियल से, जो कि दिल्ली में है, इंडिया गेट के पीछे मॉन्यूमेंट जो इस्टेब्लिश किया गया है। और ये जो मिसाल है ये फिफ्टियथ एनिवर्सरी की बिगिनिंग के लिए इसको fiftieth anniversary over victory of Pakistan in 1971 उसके लिए इस मशाल को जलाया गया है। और जो 16 दिसंबर है उसको हम विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आपको ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, विजय दिवस किस दिन होता है? 16 दिसंबर को। तो 16 दिसंबर को ही हम 50 years of Indo Pak war जो है उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं और उसको हम लोग स्वर्णिम विजय वर्ष के नाम से जान आ, मना रहे हैं। और इसके अंदर जो है फोर विक्ट्री, चार विक्ट्री मशाल जलाई जाएंगी जो कि इंडिया के वेरियस पार्ट्स में जाएंगी, जिसमें कि जो परमवीर चक्र अवार्डी हैं, जो महावीर चक्र अवार्डी हैं 1971 वॉर के, उनके गांव में जाएगी और वहां से मट्टी भी लाके जो नेशनल वॉर मेमोरियल है वहां पे रखी जाएगी। Recently National Institute of Research in Tribal Health जो है उसको इनॉग्रेट किया गया है। National Institute of Research in Tribal Health, जिसकी कि बहुत साल से बहुत ज़्यादा डिमांड थी, तो उसको कहाँ पे बिगिन किया गया है? जबलपुर में। और इसको सिक्स्थ इंडिया इंटरनेशनल जो साइंस फेस्टिवल 2020 है उसी के अंदर इसको इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? फार्मर्स डे इंडिया में किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर है डी, दिसंबर 23 जो है उसको किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि उस दिन जो चौधरी चरण सिंह हैं उनका बर्थडे उनका बर्थडे फॉल करता है, जो कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे बहुत छोटे टेन्योर के लिए, 1979 से 80 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी हाल ही में इंडिया की फोर्टी सेकेंड रामसर साइट जो है वो डिक्लेयर हुई है, उससे रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो पहली है कि सोकर वेटलैंड कम्प्लेक्स जो लद्दाख का पहला है और इंडिया का फोर्टी सेकेंड रामसर साइट है, तो पहली स्टेटमेंट ही इनकरेक्ट है। ये लद्दाख का पहला नहीं है, ये लद्दाख का सेकेंड रामसर साइट है। इसका जो पहला रामसर साइट है वो सोमिरी है, जिसको कि 2002 में गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया था, और ये जो साइट है ये सोकर वेटलैंड जो है ये दूसरा है। दूसरी स्टेटमेंट है कि सोकर बेसिन जो है इसमें दो वाटर बॉडीज हैं, एक है स्टार्ट अपुक और दूसरा है सोकर, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। और इसमें ये जो आ, ये जो स्टार्ट अपसुक है ये फ्रेश वाटर लेक है, इसमें फ्रेश वाटर है, लेकिन ये जो सोकर है ये सलाइन है, नमक वाला है, जो हाइपर सलाइन लेक है, और ये चांगथांग रीजन में है लद्दाख के। तो दो वाटर बॉडीज हैं, आपको ये क्वेश्चन भी सेपरेटली पूछा जा सकता है कि सोकर बेसिन कौन सी दो लेक से बना है, या फिर दोनों फ्रेश वाटर हैं, तो इसमें एक फ्रेश वाटर है, दूसरी सलाइन है। नेक्स्ट है कि जो साइट है ये ब्रीडिंग एरिया है ब्लैक नेक क्रेन का, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। और थर्ड है कि सोकर का मीनिंग है वाइट लेक, ये भी ठीक है। सोकर को वाइट लेक इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये आ, मैं आपको बला, बता चुकी हूँ कि ये सेलाइन लेक है, तो जो नमक है वो इवेपोरेशन से किनारों में जब जम जाता है तो पूरी लेक वाइट दिखती है, तो इसीलिए सोकर का जो मीनिंग है that is white. Next, FASTag की इशुएंस के लिए आईसीआईसीआई जो बैंक है उसने किसके साथ कोलैबोरेट किया है? तो उन्होंने गूगल पे के साथ कोलैबोरेट किया है। फास्टैग क्या है? क्योंकि फास्टैग जो है ये फर्स्ट जनवरी से मैंडेटरी कर दिया गया है इंडिया में, तो ये एक रीलोडेबल टैग है जिसमें कि ऑटोमेटिक डिडक्शन हो जाएगी आपके टोल चार्जेस की, सारे टोल प्लाजास पे आपको कैश ट्रांजैक्शन के लिए रुकना नहीं पड़ेगा। और जो फास्टैग है ये ब्रांड नेम जो है इसको Indian highways management company limited ने ओन किया है इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग के लिए और बाकी सारी इंसिलरी प्रोजेक्ट्स के लिए national highway authority of India के। अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर ने इंडिया की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन जो है दिल्ली मेट्रो की, वो कौन सी लाइन पे इनॉग्रेट की है? तो आंसर है बी, मेजेंटा लाइन पे। मैं फिर आपको रिपीट करती हूँ, जब भी इंडिया में कोई चीज़ फर्स्ट होती है तो वो एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और केवल उसी ईयर में नहीं, आपको बहुत बहुत बार ये क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम्स में पूछा जाएगा, इवन कि नेक्स्ट ईयर भी आपको ये क्वेश्चन पुट किया जाएगा कि फर्स्ट ड्राइवरलेस जो ट्रेन है कहाँ पे हुई, तो मेट्रो दिल्ली मेट्रो में हुई और दिल्ली मेट्रो के मेजेंटा लाइन में हुई। और जो दिल्ली मेट्रो है ये स्टार्ट हुई थी 2002 में, और तब सिर्फ 8.4 किलोमीटर का स्ट्रेच था इसका, शाहदरा और तीस हज़ारी स्टेशन के बीच में, और अब अपने फेज़ फोर में है और 61 किलोमीटर का एरिया कवर करती है। नेक्स्ट, रिसेंटली जो यूनियन कैबिनेट है उन्होंने इंडिजिनसली जो डेवलप्ड आकाश मिसाइल है उसका एक्सपोर्ट जो है अप्रूव किया है, तो वो कौन सी मिसाइल है? वो सरफेस टू एयर मिसाइल है। आकाश जो है वो सरफेस टू एयर मिसाइल है, आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। आकाश मिसाइल जो है वो सरफेस टू एयर मिसाइल है, जिसमें आप देख सकते हैं इसकी जो इंटरसेप्शन रेंज है 25 किलोमीटर की है और ये 96% इंडिजिनस है। और इसको इंडक्ट किया गया था 2014 में एयरफोर्स में और 2015 में नेवी में। और जो वियतनाम वियतनाम जो है वो ऑलरेडी इंटरेस्ट रखता है आकाश सिस्टम को खरीदने में और ध्रुव एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर को खरीदने में। नेक्स्ट है कोलर लीफ नोज्ड जो बैट है कौन सी स्टेट में ही पाई जाती है इंडिया में?
तो कोलर वर्ड से ही आपको पता चल जाएगा, कोलर इंडिया में गोल्ड माइन के लिए जाना जाता है। Kolar gold mines they are in Karnataka. तो ये इसलिए न्यूज़ में था कि ये जो बैट्स हैं केवल कोलर डिस्ट्रिक्ट की दो केव्स में ही पाए जाते थे, जिसमें से एक में ये इंस्टिंक्ट हो चुका है। तो इसी को प्रिजर्व करने की गवर्नमेंट बात कर रही थी, तो इसलिए ये जो बैट है ये न्यूज़ में था। यूजली लोग बैट्स को बुरा मानते हैं कि शायद ये डिजीज़ ही स्प्रेड करते हैं, लेकिन इनके पॉजिटिव साइड्स भी होते हैं। जो प्लांट्स रात को ब्लूम करते हैं, जो रात को खिलते हैं प्लांट, उनके लिए बैट और जो मॉथ है वो पॉलिनेशन का काम करते हैं और इंसेक्ट कंट्रोल में भी हेल्प करते हैं, और इसीलिए जो क्रॉप्स हैं उनको भी प्रोटेक्ट करते हैं। तो इसीलिए इसको कंजर्व करने की बात की जा रही है। Next question, next question International Union for Conservation of Nature की अभी रिसेंटली शार्क्स के ऊपर जो रिपोर्ट आई है उससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स दी गई हैं। तो आपको पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। उसमें सबसे पहली ऑप्शन है कि जो इंडियन स्वेल शार्क है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में आई है, तो ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। ज्योग्राफिकल रेंज लिमिटेड होने के चलते और पॉपुलेशन डिक्लाइन के चलते इसको इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है। ये सिर्फ केरला के कोस्ट पे, श्रीलंका पे, श्रीलंका में और अंडमान निकोबार के आइलैंड्स में ही पाई जाती हैं, तो इसलिए इसका जो ज्योग्राफिकल जो लिमिट है वो काफ़ी कम है, इसीलिए ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। नेक्स्ट है स्मूथ हैमर्ड शार्क है और जो ओशनिक वाइट टिप शार्क है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में डाला गया है उनको, तो ये भी करेक्ट है। पहले वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में थे, लेकिन अब उनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में डाला गया है क्योंकि उनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम गई है। थर्ड है कि इंडिया में जो इंडिया के जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है इंडिया का, उसमें 170 स्पीशीज़ ऑफ शार्क पाई जाती हैं, जिसमें 11% जो है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में आई हैं, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। थर्ड है शार्क और रेज जो है इंडियन वाटर में ये कम गई हैं बाय कैच के चलते, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। बाय कैच का मीनिंग है कि जब आप बाकी बाकी फिशिंग के लिए गए तो उसी के साथ ये फिश पकड़ा गया, लेकिन ये जो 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 किसी पर्टिकुलर स्पीशी का जो डिक्लाइन होता है वो टारगेट फिशिंग के चलते होता है। टारगेट फिशिंग क्या होता है, जब हम जब हम उस पर्टिकुलर ब्रीड को ही टारगेट करते हैं कि उसी को कैप्चर करना है। तो इंडिया में जो शार्क्स कम रही हैं वो टारगेट फिशिंग के चलते कम रही हैं, बाय कैच के चलते नहीं। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा जो पेयर है वो इनकरेक्टली मैच्ड है? तो पहला है कि हंड्रेड किसान रेल जो है इंडिया की वो चलाई गई है संगोला इन महाराष्ट्र से शालीमार इन वेस्ट बंगाल, तो ये जो है ये बिल्कुल करेक्ट है। रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने इसको फ्लैग किया है दिसंबर ट्वेंटी एट्थ को, और ये वेजिटेबल और फ्रूट्स लेके जाएगी, तो ये करेक्ट है। दूसरा है कि इसरो का regional academic centre for space जो है उसको आईआईटी वाराणसी में इस्टेब्लिश किया गया है, तो ये करेक्ट है। ये शॉर्ट और लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स के लिए इंस्टीट्यूट किया गया है। थर्ड है कि इंडिया की पहली लिथियम रिफाइनरी जो है वो गुजरात में सेटअप की गई है, तो ये फर्स्ट है, first lithium refinery of India है, गुजरात में है, ये बिल्कुल करेक्ट है। मणिकर्ण पावर लिमिटेड जो है वो इसमें थाउजेंड करोड़ इन्वेस्ट करेंगे और इंडिया में जो लिथियम का जो ओर है वो ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट किया जाता है। थर्ड है इंडिया का फर्स्ट, ये अगेन फर्स्ट है, hot air balloon safari of India जो है वो कहाँ पे लॉन्च की गई है? तो रणथंभौर में नहीं की गई है, बांधवगढ़ में की गई है। तो बांधवगढ़ जो टाइगर रिजर्व है उसमें इंडिया की फर्स्ट बैलून सफारी जो है उसको लॉन्च किया गया है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिसको नहीं पता उसके लिए बता दूं, जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है ये मध्य प्रदेश में है। अभी हाल ही में आर्कियोलॉजिस्ट ने एक एंशियंट जो हॉट फूड और ड्रिंक की शॉप है जो कि 79 एडी में जो वॉल्केनिक एरप्शन हुई उसमें उसमें बरी हो गई थी, उसको अनअर्थ किया है कहाँ पे? तो आंसर है ए, इटली में। इटली का इटली की सिटी पोम्पेई में, इटली की सिटी जो पोम्पेई है उसमें वॉल्केनो इरप्ट हुआ था 79 एडी में, जिसके अंदर ये शॉप ये शॉप है ये मिली है। ये जो सिटी है ये ग्रीको रोमन लाइफ के लिए जानी जाती है और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ये। तो आप देख सकते हैं ये जो जगह है ये अनअर्थ की गई है और इसमें एनिमल्स भी ड्रॉ, इसमें वो एनिमल या बर्ड्स भी ड्रॉन थे जो शॉप में मिलते थे। नेक्स्ट, पहला first international day of epidemic preparedness जो है उसको किस दिन मनाया गया? तो जो भी दिन फर्स्ट होता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो first international day of epidemic preparedness जो है उसको दिसंबर 27 को मनाया गया, ताकि फिर से अगर कभी कोरोना जैसी कोई दिक्कत आए तो उसके लिए कैसे प्रिपेयर होना है, उसके लिए एपिडेमिक्स के से प्रिपेयर करने के लिए इस दिन को इस्टेब्लिश किया गया है। इसी में ऑप्शन में जो दिसंबर 24 है उसको नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे के तौर पे इंडिया में मनाया जाता है। National consumer rights day December 24 को मनाया जाता है। और इसी इसी दिन 1986 में जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसको पास किया गया था और इस साल इसका थीम है new features of consumer protection act 2019। Next question है इंटरनेशनल साइंस लिटरेचर फेस्टिवल जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, ये किसकी बर्थ एनिवर्सरी के तौर पे इस दिन को मनाया जाता है? तो आंसर है बी, श्रीनिवास रामानुजन।
और इस साल इस फेस्टिवल का थीम था self science for self reliant India and global welfare, science for self reliant India and global warfare. और इसको 2015 से रेगुलरली मनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने एक न्यू ब्रांड राग भोपाली लॉन्च किया है इंटरनेशनल आइडेंटिटी देने के लिए भोपाल की किस चीज़ को? तो आंसर है सी, हैंडीक्राफ्ट्स को। जो भोपाल है वो जरी, जरदोजी और जूट वर्क, इन तीनों के लिए जाना जाता है। जरी के लिए, जरदोजी के लिए और जूट के वर्क के लिए। तो इसी के लिए उन्होंने राग भोपाली जो ब्रांड है वो लॉन्च किया है। तो राग से आप इसको म्यूजिक के साथ कनेक्ट नहीं करना। नेक्स्ट, डिफेंस मिनिस्टर ने एडवांस्ड हाइपरसोनिक विंड टनल जो है, टनल टेस्ट फैसिलिटी जो है कहाँ पे इनॉग्रेट की थी? Advance hypersonic wind tunnel test facility जो है उसको हैदराबाद में लॉन्च किया गया। और ये एक pressure vacuum driven enclosed jet free jet facility है और जिसमें जो सिमुलेशन है वो पाँच मैक से लेके ट्वेल्व मैक के बीच जो सिमुलेशंस है वो कंडक्ट की जा सकती हैं इसके अंदर। और इसी के साथ इंडिया थर्ड कंट्री हो गया वर्ल्ड का। ऐसी फैसिलिटी पहले यूएस और रशिया के पास है और अब उसके बाद ये फैसिलिटी अब इंडिया ने लॉन्च की है। इसी के साथ ही हमारा दिसंबर का जो discussion है वो कंक्लूड होता है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक किए बिना मत जाना। Please do like, share and subscribe to our channel. Thank you.